तो दोस्तों अगर आपके पास इंडिया के जो भी प्राचिन काल के नौट और शिक्के है तो दोस्तों आप एकदम सही वीडियो पे आ चुके है दोस्तों इस वीडियो में आप लोगों के लिए कुछ ऐसे एक्जिबिजन के बारे में बताऊंगा कि आप कहां पर अपने नौट और शिक्के बेच पाऊगे और कितनी कीमत आपको इन नौट और शिकों की मिलेगी साथ ही दोस्तों ये जो आपके पास प्राचिन काल के नौट और शिक्के है ये अगर आप रियल में बेचना चाहते हैं तो दोस्तो आपने एकदम से वीडियो को क्लिक किया है क्योंकि दोस्तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कौन से सेरों में एक्जिबिजन लगते हैं और साथ ही दोस्तो कैसे नोट और शिको की कितनी डिमाइड है वो सारी जानकारी मैं इस वीडियो में आपको दूँगा तो दोस्तों आप वीडियो को पूरा देखोगे तब ही आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी अन्यता दोस्तों आप अपने नोट और शिके भी नहीं बेश पाओगे और आप ऐसे अपना समय बरबाद करते रहोगे तो दोस्तों आप वीडियो को पूरा देखे और साथ ही दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको मेरे खुद के वार्टसम नमबर देने वाला हूँ तो आपको जो मैं वार्टसम नमबर दूँगा वो नमबर इस वीडियो में आपको मिल जाएंगे और आप उन वाट्सम नमबरों पे आप अपने जो प्राने नौट और शिके उनके वीडियो बेज दीजेगा जी हाँ दोस्तों आपके पास ज़्यादा शिके और नौट है तो एक सोटा सा वीडियो बना कर मुझे शेंड कर दीजेगा अगर आपके पास एक दो शिका एक दो नौट है तो दोस्तों आप मुझे फोटो भी शेंड कर सकते हैं जैसे दोस्तों आप फोटो शेंड करोगे मैं आपको हातो आत रिप्लाई दूँगा दोस्तो एक यहां दो मिन्ट ही लगेंगे जिसमें मैं आपको हतो आत रिप्लाई भी दे दूँगा जिसे दोस्तो आपके नौट और शिके बेचने बहुत आसान होगे लेकिन दोस्तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी समझ में आई तो आज की वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ कि कौन से नौट रेर होते हैं और किस परकार के नौट रेर होते हैं और रेर नौटों की कितनी कीमत है और जो शिम्पल नौट है उनकी कितनी कीमत है वो भी मैं इस वीडियो में आपको अलग लग बताऊंगा साथ ही दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते जो 5 रुपे टेक्टरो वाली नौट है वो नौट है कई तरह की होती है कुछ rare नौट होती है कुछ simple नौट होती है और कुछ नौटों के उपर फोटो भी अलग लग होती है डिजाइन भी अलग लग होती है तो उनकी कितनी कितनी प्राइज आपको मिलेगी वो भी मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा साथ ही दोस्तों कुछ ऐसे सिक्के जो अलग-लग मिंट मारके बने हुए है तो दोस्तों अलग-लग मिंट के अलग-लग सिक्को की प्राइज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा और साथ ही दोस्तों कितनी कीमत आपको मिलेगी वो भी मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा दोस्तो इस वीडियो में जो भी मैं आपको जान कर दूँगा वो 100% रियल है और आप लोगों के लिए बहुती फायदे मत होने वाली है इसके अलाव दोस्तो आपने यूटूब पर बहुत सारे वीडियो देखे होंगे और दोस्तो आपके पास है और आप बेजना चाहते हैं और आप वीडियो तो बहुत सारे देखते होंगे लेकिन दोस्तो अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो मैं दोस्तो 100% आपको रियल बोल रहा हूं कि आप अपने सारे के सारे नौट और शिके बेज पाओगे लेकिन दोस्तों वीडियो पूरा देखने से पहले अगर आपके पास ज़्यादा शिके या फिर एक दू नौट है तो भी दोस्तों आप घर बैटे रातो रात लगपती बन सकते हैं अगर आपके पास ज़्यादा नौट और शिके है तो आप करोडो रुपे कमा सकते हैं दोस्तों मैं इस वीडियो में ज़्यादा शिकों के बारे में नहीं बताऊँगा सिरफ मैं आपको पांच शिके पलस आपको चार नौटों के बारे में बताऊँगा जिनकी जबरदस्त डिमाइड़ भी है हर जगे आप जहापर भी कॉल करोगे वहाँ पर भी इन सिक और नौटों की डिमाइड़ चल रही है तो दोस्तो रशे तो बहुत सारे नौटों और सिक ए खरीदे जाते हैं ताकि मैं आपको उनकी भी प्राइज बता सकूँ या पर सबी नौटो और शिकों की प्राइज बताऊं तो दोस्तो वीडियो कम से कम 2 या 3 गंटे का हो जाता है इसलिए दोस्तो जिन नौटो के डिमाइडे चल रही हैं उनके बारे में बता दूँगा और मेरे खुद के वार सुथ भी दिखाऊंगा जो बहुत सारे लोग अपने नौटो और शिके इस वीडियो के माद्यम से बेचते हैं और बहुत सारे लोग मुझे कॉल भी कर रहे हैं कि हमारे नौडो और शिके बेचने हैं तो उनके दो यहां तीन दिन के अंदर अंदर नौट और शिके बिक रहे हैं, तो अगर आप भी बेचना चाहते हैं, तो आपको मैं इस वीडियो में जो भी आपको जानकरी दूँगा, उन जानकरी को आप फॉलो कीजिए, और फॉलो करता ही दोस्तों आपके शिरफ एक दिन के अंदर अंदर आपके घर टीम आए जाएगी, और टीम आपके घर आकर नौट और शिके खरीदेगी, और आपको कीमत भी घर बेटे मिल जाएगी, तो आप वीडियो को पूरा देखिए, कि कौन से नौटों की कितनी प्राइज है, कितनी डिमाड है, कौन से नौट रहर है, कौन से सिंपल है, और सिंपल नौटों की कितनी किमत है, वो भी मैं आपको यहाँ पर बताने वाला है, तो दोस्तों बात करते हैं, माता वैसुन देव के सिक्के के बारे में तो दोस्तों वैसे तो तीन सिक्के माता वैसुन देव के होते हैं ये पांच रुपे के सिक्का होता है जो इस टाइप का होता है इसके लाओ दोस्तों एक दस रुपे का होता है और एक सिका 25 रुपे का सिका होता है जी हाँ भाई और बैनों ये तीनों सिके अलग लग होते हैं तो दोस्तों यहाँ पर 5 रुपे के सिके बहुत सारे लोगों के पास है और 10 रुपे के सिके भी बहुत सारे लोगों के पास मिल जाते हैं लेकिन दोस्तों कुछ ऐसे लोग है जिनके पास 25 रुपे का भी शिक्का है जी हाँ भाई और वे न जो 25 रुपे का शिक्का है वो होता है वाइट कलर में और 10 रुपे का शिक्का है वो वाइट कलर में भी होता है और गॉल्डन कलर में भी होता है इसके अलाओ दोस्तों जो 5 तो दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं, ये 5 रुपए का शिक्ता है, और इसकी प्राइज आपको क्या मिलने वाली है, वो यहाँ पर मैं आपको बताओंगा, उसके पहले दोस्तों आप इस शिक्ता के बारे में जान लीजिये, ताकि दोस्तों आपको पूरी जानकारी मिल सक तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जो यह माता वैसंग देवी का 5 रुपे का सिक्का है इसके उपर माता वैसंग देवी का फोटू भी है और इसके अलाओ दोस्तों जो यह सिक्का है गॉल्डन कलर में और इसके उपर सिरी माता वैसंग देवी स्राइन बोर्ड भी लिखा हुआ है और यहाँ पर दोस्तों इंगलीस में भी लिखा हुआ है इसके लाओ दोस्तों खास बात के बारें बात करें तो दोस्तों यहाँ पर एक सोटा सा आपको बिंदू नजर आ रहा है यानि कि दोस्तों यहाँ पर आप हर शिक्के के उपर देख सकते हैं सोटा मिलेगी जी हाँ भाई और बैनों मैं यहाँ पर आपको रियल प्राइज बताने वाला हूँ दोस्तों अगर आपके पास एक शिका भी है तो भी दोस्तों आप एक लाख चमोतर हजार रुपे शिके के बदले ले सकते हैं जी हाँ भाई और बैनों यहाँ पर आपको जो मैं प दोस्तो आपके पास इंद्रा गांटियू के फोटू वाला शिका और साती दोस्तो चंदर शेकर आजाद के फोटू वाला शिका यानि कि दोस्तो बात करें करांटी कारी वाले नेताओं के यहां पर दोस्तो आप देख सकते हैं बार्त के पूरुव परदानमंत्री जैसे PANDID, जवाला नेर हुए राजीव गांदी हुए इंद्रा गांदी हुए दोस्तों एसे शिक्के अगर आपके पास पाई जाते हैं जिनके फोटो उन शिक्कों पर सप्पे हुए तो दोस्तों इन शिक्कों के बदले आपको अच्छी प्राइज मिलेगी लेकिन दोस्तों आपको ब क्योंकि दोस्तों शिक्के तो एक टाइप के होते हैं लेकिन दोस्तों कुछ ऐसे लोगों के पास शिक्के होते हैं जिसकी कंडिशन असी नहीं होती हैं दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं इस शिक्के की जो अच्छी कंडिशन है अगर आपके पास ऐसा शिक्का पाया ज दोस्तो मैं इस वीडियो में जो भी प्राइस बताऊँगा वो एक दम रियल प्राइस बताऊँगा जो आप लोगों को मिलने वाली हैं आप चाहे घर बैटे बेचोगे तो भी दोस्तों आपको यही कीमत मिलेगी अगर आप हमारी सौप पर आकर बेचोगे तो भी दोस्तों आपको यही कीमत मिलने वाली है साथ ही दोस्तों यहाँ पर मैं आपको रियल में मेरे खुद के वार्सम नंबर देने वाला हूँ दोस्तों यहाँ पर मैं मेरे खुद के जो वार्ट सम नमबर दे रहा हूँ उन नमबरों को आप नोट कर लीजीगा उसके बाद आपके पास जो भी प्राची इनकाल के नोट और शिके उनके फोटू मुझे सेंड कर दीजीगा तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं at 9012 9832 दोस्तों यह मेरे खुद के बार्ट सम नमबर है और इन नमबरों पर आप अपने पुराने नोट और शिकों के फोटू सेंड कर सकते हैं और मैं आपको हाथ तो आत रिप्लाई दूँगा जी हाँ भाई और बेनो आपको हाथ यह तो हाथ रिप्लाई नहीं मिलेगी लेकिन दोस्तों आपको दو यहाँ तीन गटे के अंदर अंदर रिप्लाई मिल जाएगी और साथ ही दोस्तों आपको यहाँ पर कहесяं से नोटर शिक्यों के बेचने हूंगे वो भी जानकारी देन वाला हूं और इसके अलाओ दोस्तों अगर आप डारेक्ट कोंटेट करोगे तो दोस्तों इन नमरों पे आपको call नहीं लगेगी अगर आप वाट्सोप पे voice call करना चाहते हैं तो आप voice call कर सकते हैं दोस्तों वीडियो को लाश्ट तक देखते रहेगा इसके अलाव दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको एक सोटीशी प्रोसेस दे रहा हूँ उस process में आप अगर अपने number send करोगे यानि कि दोस्तों number दोगे और फिर आपके mobile number पर OTP आएगा उन OTP को उस process के मादिम से आप दोगे तो दोस्तों आपके direct contact number जो हमारे पास आ जाएंगे और आपका एक भी पैसा नहीं लगेगा जी आप है और बैनों ना तो आपको कोई registration के नाम पर पैसे देने होगे और नहीं दोस्तों आपको कोई form भरना होगा दोस्तों आप process को हाथ तो आथ follow कर दीजिए और आपके नोटर्शी के घार बेटे बिकेंगे